दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि kotak Mahindra Bank से personal loan के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। लोन अप्लाई करने के बाद जो भी लोन का अमाउंट मिलता है उसको आप अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे लोन अप्लाई करने के लिए केवल आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड देना होता है, उसी के बेसिस पर आपको लोन मिल जाता है। अगर आपका सिबिल कम भी होता है तब भी आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ लोन मिल ही जाता है। बहुत लोग ये सोचते हैं कि Kotak Mahindra Bank के अंदर मेरा तो अकाउंट नहीं है तो मुझे लोन मिलने वाला नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, अगर आपका अकाउंट भी नहीं होगा तब भी, भी आपको यहाँ पर लोन मिल जाता है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं कि हम लोन के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। लोन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करेंगे और आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिल जाता है, जिसमें कि सबसे पहले आप फीचर्स में देख सकते हैं कि तीन स्टेप के अंदर आपको यहाँ पे पाँच लाख तक की लोन मिल जाती है। लोन आपको बहुत ही इंस्टेंट मिलता है। उसके लिए सबसे पहले आपके यहाँ पे एक फुल नेम का ऑप्शन मिल जाता है, जो आपके पैन कार्ड पे नेम होगा वही नेम आप यहाँ पे इंटर करेंगे। नीचे में मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ पे अपना जो आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर लिंक होता है वही नंबर यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे करंट सिटी का ऑप्शन मिल जाता है। आपको यहाँ पे बहुत सारे सिटी मिल जाते हैं, दिल्ली, मुंबई, और आपको भी अदर सिटी का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे क्लिक करके जो भी आपका सिटी होगा आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। नीचे में पर्सनल ईमेल आईडी का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब कि जो ईमेल आईडी आपके सिविल से लिंक होगा वही ईमेल आईडी आपको यहाँ पे फिल करना है। अगेन आपको यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट टाइप का ऑप्शन मिल जाता है। दोस्तों अगर आप सैलरीड होंगे तो सैलरीड सेलेक्ट करेंगे, सेल्फ एम्प्लॉयड होंगे आपका खुद का बिजनेस होगा तो सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट कर लेंगे। नीचे में आपसे मंथली सैलरी पूछी जाती है, आपकी जो भी मंथली सैलरी होगा आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। लोन अप्लाई करते वक्त आपको यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट अपने साथ में रखने हैं, जैसे कि पैन कार्ड, आधार कार्ड और अपने तीन महीने का बैंक स्टेटमेंट। तो दोस्तों सबसे पहले ये सब आप डिटेल फिल करें और नीचे में वेरीफाई ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें। नीचे में कुछ टर्म एंड कंडीशन मिल जाते हैं जिसको कि एक्सेप्ट करेंगे और फिर से नीचे में आपको वेरीफाई का एक बटन मिल जाता है, सिंपली वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज में आपसे पैन नंबर पूछी जाती है, आप अपना पैन कार्ड निकालिए और आपका जो भी पैन नंबर होगा सही सही आप यहाँ पे फिल करेंगे और नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही नेक्स्ट करते हैं फिर आपके सामने आधार नंबर का पेज खुल के मिल जाता है। आप अपना बारह डिजिट का आधार नंबर यहाँ पे फिल करेंगे और नीचे में नेक्स्ट का बटन मिल जाता है, सिंपली अपना आधार नंबर फिल करने के बाद नेक्स्ट कर देंगे। आपके रजिस्टर्ड फोन नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाता है, उस ओटीपी को आप इस बॉक्स में फिल कर देना है। उसके बाद नीचे में सबमिट का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ओटीपी वेरीफाई करते हैं, आप नेक्स्ट वाले पेज पे पहुंच जाते हैं। यहाँ पे आपकी नाम मिल जाती है। उसके बाद आपको बताया जाता है कि आपका जो भी करंट एड्रेस होता है नीचे में आपको मिल जाता है, आपको उसको वेरीफाई करना है। अगर आपका करंट एड्रेस सही होता है तो नीचे में येस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और आपको दूसरा करंट एड्रेस इंटर करना होगा तो नीचे में नो का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली आप नो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज में आपसे आपकी एम्प्लॉयर नेम पूछी जाती है, आप जिस कंपनी में काम करते हैं उस कंपनी का नाम आपको यहाँ पे फिल कर देना है। आपको यहाँ पे अपना वर्क ईमेल आईडी फिल कर देना है।
जो भी बैंक आपके पास होगा जिसमें आप अपना लोन के अमाउंट मंगाना चाहते हैं उसका नाम आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है और नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप अपना एप्लीकेशन फिल कर लेते हैं आपको यहाँ पे आपका जो भी लोन का ऑफर आपको मिल जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे केस में तीन लाख तक की ऑफर मिल चुकी है। नीचे में आपको एक ऑप्शन भी मिल जाता है पचास हज़ार से लेकर तीन लाख के बीच में आपको जितनी भी लोन अमाउंट की आवश्यकता होगी आप यहाँ पे उसको सेट कर सकते हैं। नीचे में आपको यहाँ पे सिलेक्ट टेंसर का ऑप्शन मिल जाता है, जितने महीने के लिए आप लोन लेना चाहते हैं आप यहाँ पे बहत्तर मंथ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको आप चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे तीन लाख का लोन बहत्तर महीने के लिए लेते हैं तो आपको पर मंथ इक्यासी सौ छः रुपया ई एम आई ग्रुप में जमा करने पड़ते हैं। वहीं अगर हम यहाँ पे इंटरेस्ट रेट की बात करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं तेरह पॉइंट उनतालीस परसेंट का पर एनम इंटरेस्ट रेट आपसे लिया जाता है। तो ये सब एक बार आप अपनी डिटेल चेक कर लेंगे और नीचे में प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाता है तो सिंपली आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। आपकी अकाउंट ओटीपी के बेस से वेरिफिकेशन की जाती है, तो नीचे में प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही प्रोसीड करेंगे आपसे आपकी अकाउंट डिटेल मांगी जाती है, आप अपना अकाउंट डिटेल इंटर करेंगे और यहाँ पे जैसे ओटीपी वेरीफाई करते हैं देख सकते हैं कि आपका जो अकाउंट ओटीपी मेथड के द्वारा वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। नीचे में थैंक यू का ऑप्शन मिल गया है और आपको बहुत ही जल्दी रिस्पॉन्स मिल जाता है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है, मतलब कि आधे से एक घंटे के अंदर आपका जो भी लोन के अमाउंट है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो दोस्तों आप इस प्रोसेस को फॉलो करके Kotak Mahindra Bank से इंस्टेंट यानी कि personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको यहाँ पे सक्सेसफुली लोन मिल भी जाती है, जिसको कि मैंने आपको यहाँ पे लाइव करके भी दिखाया है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो और भी मिलती रहे।